Good evening everyone, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Success Tree Himachal Pradesh के चैनल पे। ये चैनल आप सबके लिए कंपटीशन एग्जाम्स की तैयारी के लिए स्पेसिफिकली टारगेट किया गया है। यहाँ पे हम हिमाचल के सारे के सारे जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स हैं उनके बारे में बात करेंगे, उनके बारे में अलग-अलग सब्जेक्ट्स के बारे में क्या-क्या टॉपिक्स और क्या-क्या स्टडी हमें करनी चाहिए उसके बारे में आपको बताया जाएगा। आज का विषय बेसिकली हमारा है कि History और Polity जो सेशन है उसे हमें कैसे कवर करना है या हमें क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना है, उस चीज़ के लिए मैं आप, आपके सामने आया हूँ और मेरा नाम है पवन। ठीक है जी, तो यहाँ पे आप सबके सामने जो लिखा हुआ है कि how to prepare for history and polity. जब हम पढ़ते हैं हिमाचल के एग्जाम्स के बारे में, हम अलग-अलग हम नायब तहसीलदार की बात करते हैं, हम अलाइड सर्विसेज की बात करते हैं, या मैं कहूँ आप फॉरेस्ट रेंज ऑफिसर की बात करते हैं, पटवारी या अदर एग्जामिनेशन, तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो चीज़ ज़रूरी होती है वो है वहाँ का सिलेबस, कि अलग-अलग एग्जाम में हम जो सिलेबस देखते हैं। अब डिटेल सिलेबस तो हम देखते हैं कि मुश्किल से ही हमारे सामने आता है, लेकिन जब हम एनटी का यानी कि नायब तहसीलदार का सिलेबस देखते हैं, अलाइड सर्विसेज का सिलेबस देखते हैं, तो तीन चीज़ें बड़ी स्पेसिफिक हैं। एक की मॉडर्न History, और वहाँ पे स्पेशली लिखा रहता है कि 1857 के ऑनवर्ड्स, जिसे कहता है फ्रीडम स्ट्रगल, स्पेशली ये कहा जाता है। फिर हम बात करते हैं आर्ट एंड कल्चर की, और लास्टली बात करते हैं टीचिंग्स ऑफ महात्मा गांधी। अब ये सिलेबस में लिखा रहता है, लेकिन एक डिटेल है जो है वो हमें कहीं स्पेसिफिकली नहीं मिलती। ये तीन चीज़ें आप देखेंगे तो सिलेबस में लिखी रहेंगी। अब मॉडर्न History में इसके आगे बहुत सारे टॉपिक है जो हमने कवर करने होते हैं, जैसे कि हम कहें कि कांग्रेस एक बहुत बड़ा या इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा। उसके बाद अगर हम कहें तो इसमें मॉडरेट्स आ जाते हैं, एक्सट्रीमिस्ट आ जाते हैं। फिर जब नेक्स्ट बात करते हैं, इसके बाद हम 1905 पे जाते हैं, जिसे हम पार्टीशन ऑफ बंगाल की बात करेंगे। फिर हम ऐसे करते करते रेवोल्यूशनरी फेज 1 पे जाएंगे। फिर हम गांधी जी का वापस आना इंडिया में, फिर उसके बाद रेवोल्यूशनरी फेज 2 की बात करेंगे। ऐसे करते करते we will go up to 1947। हम सबको पता है इस चीज़ के लिए स्पेसिफिकली एक बुक फॉलो की जाती है स्पेक्ट्रम की। अब वो बुक जो ऐसी है बहुत बड़ी है सर, 900 टू 1000 पेज की बुक है, बहुत मुश्किल है पढ़ना, तो इसीलिए हम आपके सामने आए हैं। बिल्कुल वो बुक आप अपने एंड पे पढ़ सकते हैं, लेकिन बुक की लाइंस के इन बिटवीन भी कुछ चीज़ें लिखी रहती हैं, कहने का मतलब है समझने वाली।
उस चीज़ के लिए ही स्पेशली ये चैनल बनाया गया है Himachal Pradesh कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के लिए। ऐसे ही आर्ट एंड कल्चर की जब बात करते हैं तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ये कहते हैं कि सर चाहे सिलेबस में लिख रखा है कि मॉडर्न History आएगी, लेकिन हमें एंशिएंट और मिडीवल के क्वेश्चन भी आते हैं। और जब हम सारे के सारे एग्जाम्स पुराने जो अभी तक हो चुके हैं उनको देखते हैं, ज़रूर क्वेश्चन आ रहे हैं, लेकिन स्पेसिफिक वो आर्ट एंड कल्चर के ही है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पे आपको एशियन और मिडीवल करवाई नहीं जाएगी, हम उसको भी करेंगे। आर्ट एंड कल्चर स्पेसिफिकली ज़्यादा स्ट्रेस दिया जाएगा क्योंकि वो स्पेशली स्पेशल में हमारे सिलेबस में मैंशनड है। एंड लास्टली महात्मा गांधी की टीचिंग्स के ऊपर क्वेश्चन, कम से कम पाँच से लेके सात आठ तक क्वेश्चंस महात्मा गांधी जी के ऊपर ही रहते हैं। जैसे मैं कहूँ आपके एक एग्जाम में क्वेश्चन क्या आया था कि सर जब गांधी जी साउथ अफ्रीका गए थे दादा अब्दुल्ला का केस सॉल्व करने के लिए, तो किस तरीके से उस केस को उन्होंने सॉल्व किया था, ये क्वेश्चन आपके अलाइड के एग्जाम में ऑलरेडी आया हुआ है। और ऐसे ही मैं दूसरी पॉइंट की बात कर लेता हूं जो किसका है, हमारा Polity का सेशन। अब Polity में सब बच्चे एक स्टैंडर्ड बुक है जिसे फॉलो कर रहे हैं, दैट इज एम लक्ष्मीकांत। अब उसमें कितने सारे चैप्टर हैं सर, वो भी कम से कम तेरह सौ पन्ने की किताब है। आप यहाँ पे हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पढ़ लीजिए, प्रियम्बल पढ़ लीजिए, फंडामेंटल राइट्स, डीपीएसपी, पार्लियामेंट पढ़ लीजिए, judiciary, local self government, centre state relation और कॉन्स्टिट्यूशनल और नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज। अपने आप में अराउंड सेवेंटी चैप्टर हैं। इन सेवनटीन चैप्टर को डिटेल में पढ़ना और याद रखना सर डिफिकल्ट होता है कई बार। डोंट वरी, आप सबको उसकी हर एक बारीक बात, उसका हर एक एमसीक्यू सॉल्व करवाया जाएगा और बड़ा ही ईजी वे से समझाया जाएगा और आपको लगेगा कि सर Polity तो कोई बड़ी बात नहीं है, ये ईजी है, ठीक है। ऑफ कोर्स कुछ कुछ टॉपिक्स इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि हम बात करेंगे कि जो इनकी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है, मेकिंग है, प्रियम्बल है, अमेंडमेंट जो चैप्टर है स्पेसिफिकली, फंडामेंटल राइट्स, डीपीएसपी, और यहाँ पे जब हम बात करते हैं तो राष्ट्रपति बहुत इंपॉर्टेंट, पार्लियामेंट, इमरजेंसी, गवर्नर, ये सारे के सारे चैप्टर जो हैं इन पे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे रहता है लोकल गवर्नमेंट्स। लोकल गवर्नमेंट्स के ऊपर भी बहुत क्वेश्चन आते हैं, हर एग्जाम में कहीं ना कहीं आपको इसका क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही, पंचायती राज का या म्यूनसिपैलिटी का। कैसे एमसीक्यूज आते हैं, किस पर्सपेक्टिव से आते हैं। आपने एक चीज़ और नोटिस की होगी, अब डायरेक्ट क्वेश्चंस नहीं आते, थोड़ा घुमा फिरा के क्वेश्चंस आते हैं, तो ऑन द स्पॉट आपको सोचना पड़ेगा। ऐसा अगर आप रट के गए तो आंसर नहीं मिलने वाला है, तो कहीं ना कहीं वो करंट अफेयर से एसोसिएटेड हो सकता है या कोई रिसेंट एक्टिविटी से वहां से कोई क्वेश्चन आएगा, ठीक है ना। तो we have to prepare in that way. अब हम आगे चलते हैं। आपके कुछ पुराने पी वाई क्यूज को अगर मैं एनालाइज कर लूं, जो अभी तक क्वेश्चन आ चुके हैं, वो चाहे नायब तहसीलदार के हों चाहे वो अलाइड सर्विसेज के हों, कुछ क्वेश्चन आपके सामने देख रहे हैं।
तो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, मॉडर्न History का रखा था नया तहसील के पेपर में कि अमृता बाजार पत्रिका जो कि एक न्यूज़पेपर है वो कब शुरुआत होती है उसकी। अमृता बाजार पत्रिका स्पेशली पूछे बांग्ला में, यानी बंगाली लैंग्वेज में स्टार्ट कब होती है। ये तीनों चीजें आपको पता होनी चाहिए। उसने स्पेसिफिकली बांग्ला लैंग्वेज में शुरुआत की है कि कब होती है। अब यहां पे हमें सबको पता है ये 1868 आंसर है। दो बंदे थे, शशिर कुमार घोष एंड मोतीलाल घोष, ये दो पर्सन हैं जिन्होंने मिलकर ये पेपर शुरू किया था और ऑफकोर्स बंगाली में ही शुरू किया था फेब 1868 में, और ये पेपर वीकली हुआ करता था। ठीक है, अब मैं यहाँ पे आपको एक बात और बता देना चाहता हूं, ये पेपर इतना खास क्यों है, ये इसको याद करने का एक तरीका क्या हो सकता है मॉडर्न History में। इसके ठीक 10 साल बाद, इसके ठीक 10 साल बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्टिविटी होती है जिसे हम क्या कहते हैं, वर्नैकुलर प्रेस एक्ट। वो एक ऐसा क्वेश्चन है जो बार बार पूछा जाता है। वर्नैकुलर प्रेस एक्ट के अंदर क्या होता था कि वो प्रेस, वो लोकल, वर्नैकुलर होता है लोकल लैंग्वेज, लोकल लैंग्वेज में लिखे जाने वाला वो न्यूज़पेपर जो सरकार के खिलाफ अगर कुछ बोलेगा गलत तो सरकार कहती थी उस वक्त कि हम उसे अपने कंट्रोल में ले लेंगे, वो प्रेस का पैकअप कर देंगे, समझ लो ऐसा कर देंगे। तो उन समयों में ये ऐसा न्यूज़पेपर था जो रातों रात बंगाली से इंग्लिश कर दिया गया था, क्योंकि मैंने क्या कहा, vernacular press act, local languages में प्रिंट होने वाले न्यूज़पेपर के लिए ये था रूल। उन्होंने कहा ठीक है मैं लोकल से इंग्लिश लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देता हूं इसको। तो इन that sense Amrita Bazar Patrika एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर था। ये आपका क्वेश्चन मॉडर्न History से हुआ। अब आगे बात करते हैं तो सामने क्या क्वेश्चन आ गया, गांधी जी का। ये क्वेश्चन भी आपका पीवाईक्यू यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही है, ये भी एनटी का ही, नायब तहसीलदार का है। कहते हैं गांधी जी के हिसाब से यदि या बेस्ट कोई कंफ्लिक्ट हो गया है, उस कंफ्लिक्ट को अगर आपने रिजॉल्व करना है या खत्म करना है तो गांधी जी के हिसाब से बेस्ट तरीका क्या है। हो सकता है ऐसा चार चीज लिखी, डेटरेंस लिखा है, डिप्लोमेसी लिखा है, सप्रेशन लिखा है या म्यूचुअल डायलॉग और मेडिएशन लिखा हुआ है। अब यहां पे हो सकता है कि सर हमें याद नहीं है तो इस आंसर को मैं अब कैसे लिखूं या कैसे याद करूं, लेकिन सर मैंने गांधी जी के बारे में स्पेसिफिकली नहीं पढ़ा हुआ है, लेकिन जितना पढ़ा हुआ है क्या आप उसमें से आंसर निकाल सकते हैं? अगर आप ध्यान से देखें तो 100% निकाल सकते हैं, दो जगह में जाके निकाल सकते हैं। पहली बात मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला दादा अब्दुल्ला का केस। दादा अब्दुल्ला का केस जब गांधी जी सॉल्व करते हैं, जो ऑलरेडी एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका था आपके अलाइड में, पूछा गया कि कैसे सॉल्व करते हैं, वहां आंसर क्या था, आर्बिट्रेन, आर्बिट्रेशन से करते हैं, यानी कि जिसके साथ उनका केस था आउटसाइड द कोर्ट ओनली दोनों के बीच बैठ के सलाह मशवरा करवा देते हैं और केस ऐसे सॉल्व करवाते हैं। और आप थ्रू आउट मॉडर्न History भी अगर देखें तो जब भी कोई बात होती थी तो गांधी जी बातचीत करके बैठ के मसला सुलझाने की बात करते थे, यानी म्यूचुअल डायलॉग और मेडिएशन ही एक तरीका है जिससे कन्फ्लिक्ट जो है खत्म किया जा सकता है। आप उससे अंदाजा लगा के ऑप्शन डी आराम से आंसर लगा सकते थे। यस सर नो? हम आगे चलेंगे, एक और क्वेश्चन ले लेते हैं। एक और क्वेश्चन जो आपका अलाइड सर्विसेज का है, लेकिन वो है कि इसका दिखने में लग रहा है सर एंशिएंट History का है। दिखने में क्या लग रहा है, क्या लिखा है? इनमें से बुद्ध चरिता किसकी फेमस बायोग्राफी है बुद्धा की? बुद्ध चरिता वो लिखी किसने? बुद्ध चरिता इज अ बायोग्राफी है किसकी? बुद्धा, ठीक है, लेकिन लिखी किसने है वो? अब यहां पे इस क्वेश्चन को देख के दो बातें दिमाग में आती हैं, सर एंशिएंट भी तो आ रही है, आपने तो कहा था कि सिलेबस में लिखा है सर मॉडर्न आएगी, लेकिन अगर आप ध्यान से देखें ये आर्ट एंड कल्चर का जो लिटरेचर चैप्टर है, आर्ट एंड कल्चर एक बहुत फेमस टॉपिक जो कि बुक क्या है स्टैंडर्ड, नितिन सिंघानिया सारे फॉलो करते हैं मोस्टली, उसका अगर आप चैप्टर लिटरेचर उठा के देखें तो वहां पे जैन लिटरेचर, बुद्धिस्ट लिटरेचर, उसमें आपको इसका आंसर मिलेगा। और इसका आंसर बेसिकली क्या है? अश्वघोष है। इसका आंसर क्या था? अश्वघोष जी ने बुद्ध चरिता लिखी है जो कि बुद्धा की एक बायोग्राफी है। और बाकी सारे बंदे भी कहीं ना कहीं लॉर्ड बुद्धा से ही जुड़े हुए हैं, कोई उनका डिसाइपल है। नागासेन के ऊपर भी बहुत बड़ी बुक है मिलिंदा पहानो, हम जब पढ़ेंगे तो इसके बारे में जिक्र करेंगे। अब बात आती है Polity की। Polity के पी वाई क्यू भी देख ही लेते हैं, जब History के देखे हैं हमने। तो आपके सामने क्या है, किस आर्टिकल के अंदर जो जज हैं किसके हाई कोर्ट के, उनको ट्रांसफर किया जाता है। जुडिशरी अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसमें से आपको क्वेश्चन आया है कि जजेस का जो ट्रांसफर, कौन से हाई कोर्ट के जजेस का जो ट्रांसफर है वो किस आर्टिकल के अंडर किया जाता है। आर्टिकल इज ट्रिपल टू, लेकिन इसको करता कौन है? राष्ट्रपति करते हैं। क्या राष्ट्रपति ये ट्रांसफर अपनी मर्जी से करते हैं? जी नहीं। इस ट्रांसफर को करने के लिए एक कोलिजियम बैठता है जिसमें एक सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस होगा, chief justice of India basically, और साथ में चार सीनियर मोस्ट जज होंगे सुप्रीम कोर्ट के ही। ये मिलके एक डाटा तैयार करते हैं जिन जजेस को क्या करना है, ट्रांसफर करना है, जिनकी डिटेल ऑफकोर्स जब हम आपसे लाइव बात करेंगे, लाइव आपसे क्लास लगाएंगे आपके साथ, इन सब की डिटेल आपके साथ ऑफकोर्स शेयर की जाएगी और डिस्कस भी की जाएगी। हम अगला क्वेश्चन देख लेते हैं अपना।
अगला क्वेश्चन है कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, यानी फंडामेंटल राइट से एक क्वेश्चन है। पहली बात तो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन जो है इंसर्ट किया गया है कौन से आर्टिकल्स में संविधान के? अगर आप देखें आर्टिकल 15 और 16 किसमें, 15 और 16 आर्टिकल फंडामेंटल राइट्स का है। अब फंडामेंटल राइट्स आर्टिकल 15 और 16 क्या बात करता है? आर्टिकल 15 तो बात करता है किसी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगी स्टेट, और आर्टिकल 16 क्या बात करता है कि इस देश में सारे देशवासियों को इक्वल अपॉर्चुनिटी है in case of public employment. सरकारी एम्प्लॉयमेंट के लिए इस देश में सबको क्या है, इक्वल अपॉर्चुनिटी दी गई है। लेकिन उन्होंने काफी बारीकी से इस क्वेश्चन को पूछा है, आगे क्लॉज भी पूछे हैं। हमको पता है आर्टिकल 15 के भी 6 क्लॉज हैं, आर्टिकल 16 के भी 6 क्लॉज हैं, जो पहले 5-5 हुआ करते थे। मैंने यहाँ पे आपको बोला है कि दिस इज द आंसर। हाँ, छठवां क्लॉज मैंने बोला ना आपको, मैंने आपको क्या बोला, छठवां क्लॉज बोला, और अमेंडमेंट मैंने बोली 103, that is not 104, it is 103rd amendment. 103rd amendment के साथ क्या होता है, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को भी इंक्लूड किया जाता है कहां पे, फंडामेंटल राइट्स के क्लॉज 15 के छठवें में और 16 के छठवें में, ठीक है। और ये क्लॉज बात क्या करते हैं कि जो स्टेट है, यानी कि जो पार्लियामेंट है, वो स्पेशल प्रावधान बना सकती है किसके लिए, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए, और उन्होंने स्पेशल प्रावधान बनाए भी हैं। कहाँ, रिजर्वेशन दी है इसके अंडर नौकरियों में, और आर्टिकल 15 के छठवें क्लॉज के अंडर किसमें, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में। वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन चाहे पब्लिक हो चाहे प्राइवेट हो। तो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन की बात कहाँ की गई है, वो बात की गई है आर्टिकल 15 के छठवें क्लॉज में, 16 के छठवें क्लॉज में, ठीक है। और किस अमेंडमेंट के साथ ये चीज ऐड की गई है, 103rd अमेंडमेंट। इस चीज को आप याद रखिएगा, ठीक है जी। जो मैंने आपको 104 बोली वो एक्चुअल में किसकी है, वो एंग्लो इंडियंस की, वो उसके बाद की। लास्ट में है which amendment to the constitution of India transfer the subject of education from state to concurrent list. इन्होंने पूछा है कि एजुकेशन एक सब्जेक्ट है, आप सबको पता है कि हमारे यहाँ पे तीन लिस्ट हैं, एक यूनियन लिस्ट होती है, एक स्टेट लिस्ट होती है और एक कंकरेंट लिस्ट होती है। इनका क्वेश्चन स्पेसिफिकली है कि एजुकेशन एक सब्जेक्ट है जो कि स्टेट लिस्ट में हुआ करता था, लेकिन उसे ट्रांसफर कर दिया गया है कंकरेंट लिस्ट में, और जो वो शिफ्ट किया गया है या ट्रांसफर किया गया है वो कौन सी अमेंडमेंट के थ्रू किया गया है, वो अमेंडमेंट कौन सी है, इट इज 42nd अमेंडमेंट, जो कौन सी ईयर में हुई थी, 1976 में हुई थी। हम देखेंगे सिर्फ एजुकेशन ही नहीं, फॉरेस्ट, ठीक है, weights and measures, wild life and birds की protection, wild life and birds की प्रोटेक्शन के लिए और भी सब्जेक्ट जो थे वो स्टेट से निकल के कंकरेंट लिस्ट में शामिल कर दिए गए थे, ठीक है। तो ये कुछ डिस्कशंस थी आपके पुराने क्वेश्चंस की जो ऑलरेडी आपके पेपर्स में आ चुके हैं। अब यहां पे Finally success tree Himachal Pradesh आप सबके लिए घर बैठे ही ये मौका लाया है कि आप इस चैनल के साथ जुड़िए और हमारी लाइव क्लासेस को देखिए, और जो भी अपनी क्वेरी होगी अलग अलग सब्जेक्ट्स के लिए अलग अलग टीचर आएंगे आपके लिए, ठीक है। अपनी क्वेरी पूछिए, हर टॉपिक आपके साथ डिस्कस किया जाएगा, समझाया जाएगा और आपको टीच किया जाएगा, ठीक है जी। I hope आप सबको ये चीज़ अच्छी लगी होगी। आप सबको फिर से मिलेंगे। Thank you so much.